तो कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक का काम सीख रहे हैं या फिर सीखना चाहते हैं या फिर थोड़ा सा इंटरेस्टेड हैं तो ये वीडियो आपने ज़रूर देखनी चाहिए। ये वीडियो Voltage Regulator से रिलेटेड है। अब Voltage Regulator मार्केट में दो तरीके से आपको देखने के लिए मिलते हैं, यानी कि दो टाइप के देखने के लिए मिलते हैं। वैसे तो बहुत सारे Voltage Regulator आते हैं, एक Voltage Regulator अलग होता है, उस पर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसको बाद में आपको सजेस्ट करूंगा। पहले आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। मैं उस Voltage Regulator की बात करूंगा जो ज्यादातर प्रोजेक्ट्स वगैरह में, एम्पलीफायर वगैरह में और किसी भी ऐसे सर्किट में यूज किया जा सकता है जहां पर हमें वोल्टेज अपने हिसाब से आउटपुट करवानी हो। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने कोई 5 वोल्ट का कार्ड वगैरह चलाना हो तो आपको 7805 Voltage Regulator की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर तो सिर्फ मैंने उदाहरण 7805 का दिया है। वैसे अगर आपको 12 वोल्ट आउटपुट चाहिए होती है तो आप 7812 का यूज करते हैं। अगर आपको 9 वोल्ट चाहिए होती है 78.9 का यूज करते हैं। वैसे ही 78 के आगे कुछ भी हो सकता है। ये तो रही हमारे Voltage Regulator की बात। और वहीं पर एक रेगुलेटर उनासी जीरो पाँच, उनासी जीरो नौ, उनासी बारह इस तरीके से आउटपुट में आता है। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है मैं आपको थोड़ा सा और डिटेल में ले चलूंगा। सबसे पहले मैं आपको 78 और 79 का थोड़ा सा बता दूं। एक इमेज आपको इस वीडियो के यहाँ पर कॉर्नर पे भी मिल जाएगी, आप यहाँ पर इसका डायग्राम भी देख सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पर बना ही रहा हूँ। ये हमारा देखिए एक रेगुलेटर है, इसकी 3 पिन है। ये आपका 78 वाला रेगुलेटर है। 78 के बाद कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है का मतलब है जितना वोल्टेज इसमें आउटपुट करवाना हो उतना यहाँ पर नंबर आपने लिख लेना है। और यहाँ पर यह है 79 वाला 79, इसमें भी 3 पिन है, ये देखिए 79, इसके भी आगे कुछ भी डिजिट हो सकता है जितना आउटपुट इसको चाहिए होगी। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? सबसे पहले मैं इन दोनों के पिन आउट की बात करूं तो जो 78 वाला होता है इसका जो फर्स्ट पिन होता है वो होता है इनपुट का, और ये होता है आपका ग्राउंड का, और ये होता है आपका आउटपुट का। अभी आपको और डिटेल पे ले चलूंगा, ठीक है। पहले इसको आप समझिए और हमारे वीडियो को बिना स्किप किए देखिए। और अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। मैं हमेशा अलग-अलग प्रकार के टॉपिक्स पर वीडियोस बनाता हूं, आप लोगों को सिखाने की कोशिश करता हूं। मेरा मेन फोकस सिर्फ आपको सिखाने का है। बाकी आप लोगों को यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोज मिल जाएंगी जिसपे आपको ढेर सारा नॉलेज मिल जाएगा, लेकिन जो मैं सिखा रहा हूँ वो शायद आपको कहीं भी यूट्यूब पे इस तरीके से कोई सिखाने वाला नहीं मिलेगा। ये मैं दावा करता हूँ आप लोगों के साथ। जितनी भी वीडियोज हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोज होंगी सभी फ्री में आपको दे रहा हूँ, तो आपको एक फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अब इसका तो मैंने बता दिया है। अब 79 का है। सबसे पहले होता है हमारा ग्राउंड का पिन, और दूसरा होता है आपका इनपुट का, तीसरा होता है आउटपुट का।
सिर्फ इसमें इनपुट आउट की पिनों का डिफरेंस नहीं है, ये दोनों है अलग-अलग कामों के लिए बनी हुई रेगुलेटर आईसी। ये आपकी पॉजिटिव वोल्टेज आउटपुट के लिए बनी हुई है और ये Negative के लिए। अब आपको और मैं थोड़ा सा बारीकी से समझाना चाहूँगा ये पॉजिटिव वोल्टेज क्या है और Negative voltage क्या है। काफ़ी लोग Negative वोल्टेज को लेके उसको सोचते हैं कि ये ग्राउंड है, असल में ये ग्राउंड नहीं होता। Negative वोल्टेज भी अलग से बहुत सारे ब्रांडेड ऑडियो सर्किट के लिए चाहिए होती हैं। आपने सिर्फ कुछ कुछ बेसिक आईसीज देखी होंगी। अगर आप लोग इस फील्ड पे बिल्कुल नए हैं तो आपने जो बेसिक आईसी हैं जैसे चौवालीस चालीस है, आपकी बीस पच्चीस है, बासठ तिरासी है, ये जो सब की सब आईसी है ना, ये बारह जीरो पर काम करती हैं। बारह जीरो सिर्फ बारह वोल्ट पर काम करती हैं। आपने जो होम थिएटर के बोर्ड देखे होंगे, ये देखिए ये वाले बोर्ड देखे होंगे, इनमें जो आईसी लगी होती है ये बीस तीस नंबर की होती है। असल में मेरा टॉपिक यहाँ पर रेगुलेटर से रिलेटेड था, लेकिन अब बात आती है negative voltage regulator की, तो आपको ये थोड़ा सा और तरीके से मैं समझाऊं, इसीलिए मैं यहाँ पर इस टॉपिक को बीच में लेके आऊं ताकि आप लोग जो चीज समझें थोड़ा सा तरीके से समझें। कभी भी आप लोग कभी उदाहरण दें इस पर तो ये चीज आप लोग जरूर बताएं। जो ऑडियो बोर्ड होते हैं उनको कुछ कुछ ऑडियो बोर्ड जो ब्रांडेड ऑडियो बोर्ड्स होते हैं उनको Negative वोल्टेज की जरूरत पड़ती है। काफी लोग, मैंने आपको बोला कि Negative ग्राउंड समझ लेते हैं, असल में ये ग्राउंड नहीं है, ये Negative वोल्टेज कुछ अलग ही वोल्टेज होता है जो हम यहाँ पर बताएंगे आपको। सबसे पहले मैं होम थिएटर में लगने वाली आईसी का यहाँ पर एक छोटा सा चित्र बनाना चाहूंगा। वैसे आईसी है मेरे पास, लेकिन आपको मैं यहाँ पर चित्र बना के समझाऊंगा तो बेहतर तरीके से आप लोग समझ पाएंगे। ये जो आईसी है इसमें पांच पिन होती हैं, पांच पिन होती हैं। यहां पर आप गिन सकते हैं, इस तरीके से नहीं गिनना है, सामने रखिए और एक दो तीन चार पांच यहां से गिनेगा। जो पांचवें नंबर की पिन है, मैं सिर्फ यहां पर वही पिनों को बताऊंगा जो पिन इस आईसी को ऑन करने के लिए इस्तेमाल करी जाती हैं। सबसे पहले जो पांचवें नंबर की पिन है, पहले मैं आईसी का नंबर लिख लेता हूं बीस तीस। अब ये जो पांचवें नंबर की पिन है ये आपकी पॉजिटिव ट्वेल्व वोल्ट इसमें जाता है, ठीक है। ये सिर्फ बारह वोल्ट से ऑन नहीं होती, इसको Negative वोल्टेज की भी जरूरत पड़ती है। इसकी जो तीसरे नंबर की पिन है इसमें Negative बारह वोल्ट जब तक नहीं जाएगा तो आईसी ऑन नहीं होगी। पॉजिटिव बारह वोल्ट, Negative बारह वोल्ट, ग्राउंड अलग चीज है और Negative बारह वोल्ट अलग चीज है। इसीलिए इसमें इस आईसी के साथ में जब भी कोई ट्रांसफार्मर इस्तेमाल होता है तो वो होता है बारह जीरो बारह का ट्रांसफार्मर। सिर्फ बारह जीरो से ही ये आईसी ऑन नहीं होती है, इसके लिए बारह जीरो बारह की जरूरत पड़ती है। एक बारह वोल्ट यहाँ पर पॉजिटिव के लिए होता है, एक बारह वोल्ट का जो सप्लाई होती है वो कैपेसिटर उसको Negative बना के इसको देता है। मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू दिखाना चाहूंगा, फिर मैं आपको और भी अलग-अलग यहाँ पर चीजें मैं बताऊंगा। ये होम थिएटर का एक बोर्ड है, मैं आपको कुछ ही दिन बाद इसकी पूरी वायरिंग का वीडियो दे दूंगा। यहाँ पर इसमें ट्रेबल वाला सिस्टम भी है। अभी मेरे को थोड़ा सा टाइम इतना नहीं मिल पा रहा है, लेकिन आपको वीडियो जरूर दूंगा। अब इसमें देखिएगा, किसी भी आईसी को पकड़ लीजिए, यहाँ पर गौर से देखिएगा, इसकी जो पिन है एक दो तीन चार पाँच, पांचवें नंबर की हमारी पॉजिटिव सप्लाई के लिए होती है, यानी कि पांचवें नंबर की पिन, यानी कि ये वाली। अब ये जो है मल्टीमीटर को मैंने बजर की रेंज पे रखा हुआ है और पांचवें नंबर की पिन पे मैं यहाँ पर इसको लगा रहा हूँ। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर दो लगे हुए हैं ना, ये प्लस बारह वोल्ट और माइनस बारह वोल्ट को बनाने के लिए दो अलग अलग लगे हुए हैं। यहाँ एक कैपेसिटर से काम नहीं चलेगा, यहाँ दो कैपेसिटर इसलिए लगाए जाते हैं। तो ये जो पांचवें नंबर की पिन है वो प्लस दोनों कैपेसिटर में जो प्लस वाला है ना, वहां पर इससे जुड़ा हुआ है। देखिए एक कैपेसिटर के यहाँ पर जो प्लस है, ये देखिए, ये कैपेसिटर का जो प्लस है इससे जुड़ा हुआ है, ये देखिए ये वाला देख लिया आपने, यहाँ पर सॉरी इससे जुड़ा हुआ है। देखिए एक कैपेसिटर के प्लस से यहां पर जुड़ा हुआ है ये पांचवें नंबर का पिन, ठीक है। एक कैपेसिटर के प्लस से ये पांच, सभी आईसी का पांचवें नंबर का पिन इस कैपेसिटर के प्लस से जुड़ा हुआ रहेगा, ये देखिएगा। और यहां पर इसका जो तीसरा वाला पिन है, यानी कि एक दो और तीस, तीसरा वाला जो पिन है वो कैपेसिटर के माइनस से जुड़ा हुआ रहेगा। यहाँ पर इसको ट्रैक को आप फॉलो करेंगे तो ये देखिए एक कैपेसिटर के माइनस से जुड़ा हुआ रहेगा। इसमें जो दो कैपेसिटर हैं ये अलग अलग तरीके से यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव वोल्ट आउटपुट करवाते हैं। तीन पिन होती है यहाँ पर, एक होती है यहाँ पर बारह के लिए, एक होती है बारह के लिए, एक होती है जीरो के लिए। जीरो आपका ग्राउंड कहलाएगा और ये एक पॉजिटिव बनाएगी, एक नेगेटिव बारह वोल्ट बना के इस आईसी को देती है। इसीलिए ये यहाँ पर थोड़ा सा अलग टाइप का सर्किट इसका देखने के लिए मिलता है। तो इसीलिए कुछ कुछ ऑडियो बोर्ड्स को, यहाँ पर मैंने एग्जांपल आपका नेगेटिव वोल्ट से रिलेटेड दिया था, नेगेटिव वोल्ट की जरूरत कहाँ पे पड़ती है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया। अब आपको बताता हूं कि यहाँ पर कुछ कुछ ऑडियो बोर्ड्स ऐसे, ऐसे होते हैं जिनमें नेगेटिव वोल्ट की जरूरत पड़ती है, वहां पर इन रेगुलेटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी सर्किट को नेगेटिव फाइव वोल्ट चाहिए होगी तो वहां पर क्या करेंगे, इस रेगुलेटर को लगा के बारह वोल्ट, जैसे यहां पर बारह वोल्ट आपको नेगेटिव इस पॉइंट पे मिल रही है, तो यहां से आपको नेगेटिव फाइव वोल्ट बनानी है, तो आपने अपने सेवन नाइन जीरो फाइव का रेगुलेटर लगाना होगा, तो वो वहां पर नेगेटिव वोल्ट आउटपुट करेगा बारह वोल्ट से स्टेप डाउन करवाने के लिए। स्टेप डाउन से मेरा मतलब है रेगुलेट करवाने के लिए। ये है रेगुलेटर आईसी, ये नेगेटिव वोल्टेज के लिए सेवन नाइन वाली लगती है, पॉजिटिव वोल्टेज के लिए सेवन एट वाली लगती है। तो सेवन एट के आगे एक्स एक्स कुछ भी हो सकता है, seven eight zero five, seven eight zero nine, seven एट उससे भी ऊपर की आती हैं, वो ज़्यादा वोल्टेज से आपको रेगुलेट करवा के कम वोल्टेज देती हैं। ये जैसे आप लोग सोचेंगे, देखिए मैं और भी अलग आपको एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं इसका पूरा बना के आपको दिखाना चाहूँगा, ठीक है, पूरा डायग्राम के साथ, आधा आधा नहीं समझाऊंगा। जैसे आप लोग सोच रहे होंगे कि ये रेगुलेटर है तो ये आउटपुट ज़्यादा भी करेगा, ऐसा नहीं होता है। रेगुलेटर जो होता है ये ज़्यादा वोल्ट से कम वोल्ट को रेगुलेट करके देता है। अब मैं पहले सेवन एट के बारे में समझाऊंगा, फिर आपको सेवन नाइन के बारे में समझाऊंगा। देखिए सबसे पहले मैं सेवन एट के बारे में समझाऊंगा। जिस आईसी के आगे, जैसे कि यहाँ पर दो आईसी मेरे पास हैं, सॉरी एक ही आईसी है, दूसरी तो मेरे पास बीस तीस है, इसमें सेवन एट जीरो फाइव लिखा हुआ है। अब यहाँ पर क्लियर शायद नहीं दिख रहा होगा, सेवन एट जीरो फाइव इसमें लिखा हुआ है। अगर आपको दिखा तो बिल्कुल सही बात है, अगर नहीं दिखा है तो आपको पता ही होगा सेवन एट जीरो फाइव के जो रेगुलेटर होते हैं उनको किस तरीके से सर्किट में कनेक्ट किया जाता है। फिर भी जिन नहीं पता है तो बता देता हूँ। जैसे एक रेगुलेटर हमारा सेवन एट का है, इसकी तीन पिन है, आ, ये है ग्राउंड की। यहां से अगर हमें ये पॉजिटिव सेवन एट वाला जो होता है Positive Voltage Regulator होता है, प्लस वाला, जीरो फाइव की जगह आप बारह भी लिख लीजिए, नौ भी लिख लीजिए, जो आपकी इच्छा है वो लिख लीजिए। अभी मैं सिर्फ इसका डायग्राम, वायरिंग डायग्राम समझा रहा हूँ और वायरिंग करने का पूरा तरीका बता रहा हूँ। अब यहाँ हमने, और इतना आप इसमें एक चीज़ याद करके रख लीजिए कि जो रेगुलेटर होते हैं वो ज़्यादा वोल्ट से कम वोल्ट में आउटपुट करते हैं। अपने आउटपुट में पाँच वोल्ट अगर आउटपुट करवानी है तो आपने इसमें मिनिमम नौ वोल्ट इनपुट देनी होगी या फिर सात वोल्ट तक इनपुट देनी होगी। ये जो रेगुलेटर होते हैं, मिनिमम का तो आपको बता दिया, लगभग साढ़े छः या सात वोल्ट इसको इनपुट करेंगे तब आपको ये पाँच वोल्ट आउटपुट करेगा। ये नहीं कि आपने इसमें एक वोल्ट इनपुट करा तो आपको ये पाँच वोल्ट आउटपुट देगा, ऐसा नहीं है। आउटपुट वो आपको पाँच वोल्ट देगा, लेकिन जब उसमें आउटपुट इनपुट में आप ज़्यादा वोल्ट देंगे, पाँच वोल्ट से आपको ज़्यादा वोल्ट उसमें इनपुट देना पड़ेगा, ठीक है। ये स्टेप अप के लिए नहीं है, ये आपको रेगुलेट करके कम वोल्ट देते हैं, इतना आप ध्यान रखिएगा। अगर आपको ज़्यादा अगर इस पर और भी डिटेल से एक वीडियो देखनी है तो मैं आपको सजेस्ट कर दूंगा। एक बूस्टर मॉड्यूल का मैंने कुछ ही दिन पहले एक वीडियो बनाया, जिसमें एक बूस्टर मॉड्यूल के द्वारा तीन वोल्ट से मैंने चालीस वोल्ट तक आउटपुट करने वाला सिस्टम पूरा बनाया था। उसको जरूर देख लीजिए, उस वीडियो को आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, देख लीजिएगा। वो चीज़ अलग है, ये रेगुलेटर है। ये इसलिए बार बार दोहरा रहा हूँ क्योंकि हमारे चैनल पर कुछ लोग नए भी होंगे सीखने वाले, तो उनके लिए ये बार बार बता रहा हूँ। अगर आप लोग सीख चुके हैं तो आप बोर हो चुके होंगे, ये मैं पहले कह दे रहा हूँ। अब देखिए, बारह वोल्ट। और ये एक वायर बारह वोल्ट की है, एक वायर हमारी ग्राउंड की है। और ये डीसी सर्किट में इस्तेमाल होता है, ये आपको बता देता हूँ। ये नहीं कि आपने इसको ट्रांसफार्मर के साथ जोड़ दिया डायरेक्ट बारह वोल्ट के, ऐसा नहीं है। ये डीसी में काम करता है। ये आपका बारह वोल्ट प्लस और ये ग्राउंड का, यानी कि Negative. यहाँ से दो वायर आई, जैसे कि आप यहाँ पर बारह वोल्ट किसी भी सोर्स से आप दे सकते हैं। और इसको इनपुट देना आपने मैक्सिमम 35-36 वोल्ट तक ही इनपुट देना है, उससे ज़्यादा देंगे तो आपका ये रेगुलेटर ख़राब हो जाएगा। तो 12 वोल्ट इसमें आप देंगे, जैसे आपने ऑडियो बोर्ड्स पे आपने देखा होगा 12 वोल्ट मिलती है, उसको कार्ड चलाने के लिए 5 वोल्ट हमें निकालनी होती है, तो इसी रेगुलेटर आईसी का इस्तेमाल किया जाता है किसी कार्ड वगैरह को चलाने के लिए। तो यहाँ से हमारे बारह वोल्ट गई, ये ग्राउंड की पिन है, ये ग्राउंड सीधे आउटपुट में, इनपुट आउटपुट ग्राउंड साथ ही होगी इस तरीके से। बीच वाली पिन यहाँ से यहाँ तक पूरी आ जाएगी और ये बारह वोल्ट यहाँ से गई आपकी इधर ऐसे करके, और यहाँ से रेगुलेट करेगा और आउटपुट ये आपको फाइव वोल्ट दे देगा, फाइव वोल्ट और ये ग्राउंड। इस तरीके से इसके कनेक्शन किए जाते हैं यहाँ से। और जो बीच की पिन है वो इनपुट ग्राउंड और आउटपुट ग्राउंड से एक साथ कनेक्टेड होगी इस तरीके से। यहाँ जो दो पिन बची यहाँ से फाइव वोल्ट आपको मिल जाएगी, वहाँ से आपको अगर ये जीरो पाँच वाला है तो, अगर यहाँ पर अठहत्तर बारह लिखा है तो ये बारह वोल्ट आउटपुट करेगा, और जब ये बारह वोल्ट आउटपुट करेगा तो इनपुट आपने इसमें कम से कम पंद्रह वोल्ट देना होगा, पंद्रह वोल्ट इसको इनपुट देना होगा तब जाके बारह वोल्ट आउटपुट कर पाएगा। इनपुट आपने बारह कर दिया और आउटपुट में आप पचास वोल्ट की उम्मीद रखते हैं तो ऐसा नहीं होगा। ये तो रहा अठहत्तर वाले हमारे रेगुलेटर का पूरा फंक्शन। अब हम सेवन नाइन वाले रेगुलेटर की बात करेंगे। जिन रेगुलेटर में अभी तक जो बात चली थी वो Positive Voltage Regulator थे, अभी यहाँ पर अब Negative Voltage Regulator की हम बात करेंगे। इसकी डिटेल्स, पिन डिटेल्स थोड़ा सा अलग होती है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए सेवन नाइन के बाद में जीरो फाइव ही रख लेता हूँ। यहाँ पर सेवन नाइन के बाद ट्वेल्व भी हो सकता है, फिफ्टीन भी हो सकता है, नाइन भी हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए मैं जीरो फाइव लिख रहा हूँ। जैसे ये हमारा Negative Voltage Regulator है, Negative Voltage Regulator है तो ये Negative वोल्ट आउटपुट करेगा। एग्जाम्पल के लिए सबसे पहले इसकी पिन के बारे में बात करूंगा। पहली पिन इसकी ग्राउंड की होती है, यानी कि Negative की होती है या माइनस की होती है, और दूसरी होती है इनपुट की, तीसरी होती है हमारी आउटपुट की। ये देखिएगा, अब यहां पर जैसे ग्राउंड है, इनपुट है, आउटपुट है। अब यहां पर आपने यहां पर जैसे कि एग्जांपल के लिए यहां पर आपको 5 वोल्ट Negative पे चाहिए, यानी कि माइनस फाइव वोल्ट आपको आउटपुट में चाहिए। जैसे कोई ऑडियो बोर्ड में माइनस वोल्टेज की जरूरत है और आपको माइनस वोल्टेज बनानी है, और आपके होम थिएटर या फिर जो ऐसे सर्किट है जिनमें बारह जीरो बारह ट्रांसफार्मर लग रहा है, तो उसमें से आप माइनस बारह वोल्ट की पिन उठाएँगे और ग्राउंड की पिन उठाएँगे, दो वायर वहाँ से उठाएँगे। ग्राउंड का तो यहाँ पर कनेक्टेड हो जाएगा और जो माइनस बारह वोल्ट है इसमें आप इनपुट कराएँगे, यहाँ से सॉरी इनपुट आप कराएँगे, ये इनपुट होगी माइनस बारह वोल्ट, यहाँ से इनपुट हुई और आउटपुट ये माइनस फाइव वोल्ट करेगा। तो ये जो ग्राउंड है, ग्राउंड और माइनस फाइव वोल्ट यहाँ से आउटपुट हो जाएगी। याद रखिए जो सेवन नाइन वाले होते हैं वो माइनस आउटपुट करते हैं और जो सेवन एट वाले होते हैं वो पॉजिटिव आउटपुट करते हैं। तो इस पर मैंने डिटेल से आपको बता दिया, साथ में इसका एग्जाम्पल भी मैंने आपको दिया कि ये सर्किट जैसे होते हैं वो पॉजिटिव और Negative दोनों वोल्ट पे काम करते हैं। और भी डिटेल से मैं आपको बताऊंगा, अगर आप इसी तरीके से हमारे चैनल को सपोर्ट करेंगे तो और भी ढेर सारी मैं वीडियोस लेके आऊँगा आपके लिए, फ्री में बहुत सारा नॉलेज दूंगा। अगर यहाँ पर भी कोई चीज़ आपके मन में अभी कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। आ, मुझे तो नहीं लगता कि आप लोगों के मन में कोई सवाल होगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने बहुत ही डिटेल से आपको एग्जाम्पल के साथ समझा दिया है। आ, इस बोर्ड का एग्जाम्पल देके, आईसी वगैरह का पूरा एग्जाम्पल देके। और याद रखिए कुछ कुछ ऑडियो बोर्ड ही होते हैं जिनमें Negative वोल्टेज की जरूरत पड़ती है, जैसे होम थिएटर्स वगैरह में होती है, और बहुत सारे जैसे डीवीडी प्लेयर पे आपने देखा होगा, और या फिर बहुत सारे आपको मैं सर्किट ऐसे दिखा सकता हूँ जिनमें ज़रूरत होती है। लेकिन जो कुछ कुछ बोर्ड होते हैं सिर्फ उन्हीं में ज़रूरत होती है, बाकी सारे बोर्ड्स बारह जीरो से या फिर बारह वोल्ट की सप्लाई से आसानी से चल जाते हैं। जैसे एक और मैं आपको समझाऊँ यहाँ पर, जैसे ये आपका ये बोर्ड है ना, ये बोर्ड आपका बैटरी से नहीं चल पाता है। आप बारह वोल्ट की बैटरी से इस बोर्ड को नहीं चला सकते हैं। इसको चलाने के लिए आपने बारह जीरो बारह का एक मॉड्यूल की आपको जरूरत पड़ सकती है, और जो अदर चौवालीस चालीस के बोर्ड होते हैं वो बारह वोल्ट की बैटरी से आसानी से चल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर इन बोर्ड को Negative वोल्ट की जरूरत पड़ती है जो आपका ट्रांसफार्मर से आसानी से मिल जाती है। और ट्रांसफार्मर को यहाँ पर कैपेसिटर के साथ इसका रेक्टिफायर, हाँ इसका रेक्टिफायर अलग होता है। जो बारह जीरो बारह का रेक्टिफायर होता है वो अलग तरीके से बनता है। उसके कनेक्शन अगर आप जानना चाहते हैं तो उसका वीडियो मैं बना दूंगा। जैसे आपने देखा होगा नॉर्मल बारह वोल्ट अगर आपको एसी से डीसी बनाना हो तो नॉर्मल आपको रेक्टिफायर लगा के वहां पर आउटपुट मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर इसमें जो रेक्टिफायर बनता है इसमें दो कैपेसिटर लगते हैं। बारह जीरो बारह के रेक्टिफायर में दो कैपेसिटर यूज होते हैं। यहाँ पर आप समझ नहीं पाएंगे, अगर आप सीखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, आपको उसका भी वीडियो मैं बना के दे दूंगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए एक छोटा सा लाइक और प्यारा सा कमेंट आपकी तरफ से होना चाहिए। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।